अब देखते हैं कि इस जादू को करते कैसे हैं। सबसे पहली चीज जो हमें ध्यान में रखनी है कि जो पत्ते उठाएं वो इवन नंबर ऑफ cards हों। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस। दूसरी चीज जो हमें ध्यान में रखनी है कि हमारे उठाए हुए पत्तों में चारों इक्के मौजूद हों। इसीलिए मैंने क्या किया कि शुरुआत में ही चारों इक्के ऊपर लगा लिए थे। तो अब मैं अगर ऊपर से कुछ पत्ते उठाऊंगा तो निश्चित रूप से इक्के मेरे उठाए हुए पत्तों में मौजूद रहेंगे। अब से हम cards को दो दो के ग्रुप में यानी कि पेयर में डील करेंगे और इक्के को हम स्पेशल कार्ड बोलेंगे और बाकी सारे पत्तों को ऑर्डिनरी कार्ड बोलेंगे। और चूंकि हम पेयर्स में डील कर रहे हैं तो हमारे पास चार तरह के पेयर्स हो सकते हैं। ऐसा पेयर जिसमें कि दोनों ही पत्ते ऑर्डिनरी कार्ड हों, ऐसा पेयर जिसमें पहला कार्ड इक्का यानी कि स्पेशल कार्ड हो और दूसरा ऑर्डिनरी कार्ड हो, तीसरा पेयर जिसमें कि पहला कार्ड ऑर्डिनरी है और दूसरा कार्ड स्पेशल कार्ड है, और चौथा पेयर जिसमें कि दोनों ही कार्ड स्पेशल cards हैं। चलिए अब एक एक करके इन सारे केसेस को देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं फर्स्ट केस। अगर मेरे पास दोनों cards ऑर्डिनरी हैं तो मैं दूसरे कार्ड को फेस डाउन और पहले कार्ड को फेस अप रहने दूंगा। अभी दूसरा केस देखते हैं। अगर मेरा पहला कार्ड स्पेशल है और दूसरा ऑर्डिनरी है तो मैं उनको अपनी जगह पे ही पलट दूंगा। ये देखिए, अब भी मेरा पहला कार्ड स्पेशल कार्ड है। अगर आपने दोनों को साथ में पलट दिया तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि अब मेरा पहला कार्ड ऑर्डिनरी कार्ड हो गया है। तो उनको तो इस वजह से दोनों को अपनी जगह पे ही पलटना है और नीचे रख देना है। अभी हम देखते हैं कि थर्ड केस वाले पेयर को कैसे अरेंज करना है। तीसरा केस जो हमारा है उसमें पहला कार्ड ऑर्डिनरी है और दूसरा स्पेशल कार्ड है। इसमें हमें कुछ नहीं करना और इसको एज it is रख देना है, जिसमें कि दोनों ही cards इक्के हैं। इसमें हम पहले को पलट के और दूसरे को फेस अप ही रहने देंगे। अब हमने सारे केसेस देख लिए हैं तो उस हिसाब से हम अपने डेक को अरेंज करेंगे। इसमें दोनों कार्ड ऑर्डिनरी हैं तो हमने दूसरे को पलट के रख दिया। इसमें भी सेम केस है, दूसरे को पलट दिया। इसमें देखिए फर्स्ट कार्ड ऑर्डिनरी, दूसरा इक्का है, तो इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। इसमें दोनों ऑर्डिनरी हैं, दोनों ऑर्डिनरी, दोनों ऑर्डिनरी। इसमें दोनों cards इक्के हैं तो पहले को पलट के दूसरे को ऐसे ही छोड़ देंगे। इसमें फर्स्ट इक्का और दूसरा ऑर्डिनरी है तो दोनों को अपनी जगह पे ही पलट दिया। इसमें दोनों ऑर्डिनरी, इसमें भी दोनों ऑर्डिनरी। तो अब हमारे सारे पत्ते चारों केसेस के हिसाब से अरेंज हो गए हैं। अब हम इसको कितना भी शफल कर सकते हैं। शफल करते टाइम ये बात ध्यान में रखनी है कि दो पत्तों के बीच में पत्ते ना जाएं। ऊपर से कितने भी पत्ते नीचे जा सकते हैं, नीचे से कितने भी पत्ते ऊपर जा सकते हैं, पर दो पत्तों के बीच में पत्ते ना डालें। और पत, और तो और ऊपर वाले पत्तों को पलट सकता हूं, नीचे वाले दो पत्तों को भी पलट सकता हूं। ये ध्यान रखना है कि ऊपर से जब पलटें तो दो पत्तों को पलटें, तीन पत्तों को साथ में पलटा तो गड़बड़ हो जाएगी। या तो दो या तो चार, इवन नंबर ऑफ cards को पलट सकते हैं। उसके बाद मैंने ऑडियंस में से पूछ के पत्तों को ऐसे ही रख दें या फिर पलट के रख दें, ऐसा करके मैंने पूरा डेक फिर से रीशफल करा दिया था।
और हम ये प्रूव कर सकते हैं कि इस टर्निंग और शफलिंग से हमारे trick पे और या फिर गेम पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। और ये सब करने के बाद हम cards की दो ढेरियां बना लेंगे। एक एक करके हम सारे cards को दो ढेरियों में बांट देंगे। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे कि एक ढेरी में तो इक्के ऊपर हैं, इस ढेरी में तो इक्के खुले हुए हैं सारे, और इस ढेरी में सारे इक्के बंद हैं। और इक्कों के अलावा जितने भी पत्ते हैं सब खुले हुए हैं। और इसमें एकदम उल्टा है, इक्के सारे खुले हुए हैं और बाकी जितने भी पत्ते हैं सब फेस डाउन हैं। और ये सब हमारे उस स्पेशल अरेंजमेंट के कारण ही संभव हुआ है। अब अब मैं ऑडियंस से पूछ के एक ढेरी को दूसरी पे पलट के रख दूंगा। ऐसा करने से हमारे इक्के जो लेफ्ट ढेरी में फेस डाउन थे वो भी फेस अप हो गए हैं। और अब आप देखेंगे कि सारे इक्के तो फेस अप हैं और बाकी सारे पत्ते फेस डाउन हैं।